इसी प्रकार सम्मुक विराजमान सुन्दर सिंगासन पर्श शोबिद शिरी परमहंस अदैतमत के शाश्वत जोती स्थम्ब के दर्शन ध्यान अपने हिर्दे के मन मंदिर में बसाते हुए एवम शिरी शिरी एकसो आठ शिरी हाजिर हजूर सद्गुरु दातादीन द्याल जी का मनुहारी सुन्दर दिदार अपने हिर्दे के मन मंदिर में बसाते हुए प्रेम सहित मिलकर बोलो जैकारा बोल मेरे शिरी गुरु महराजी की जैन भक्ती की दात लेकर सद्गुरु जद में आए हैं पांच नियम नित करो ये वचन परमाए हैं जो इन नियमों को अपनाए निश्दिन खुशियां पाएगा लोग तो सुखी है उसका पर लोग भी बन जाएगा बोल मेरे शिरी गुरु महराजी की जैन गुर्मको जो महापुर्ष रुहानियत की दात हम जीवों के लिए लाए हैं उसका इस संसार में ना कोई मोल है ना तोल है वो दात अनमोल है क्योंकि वो महापुर्षों की किरपा से ही इस जीव को प्रापत हो सकती है रमायन में बचन आये हैं कि बिन ससंग विवेक न होई राम किरपा बिन सुलब न सोई कि बिना ससंग के जीव को इस चीज का ग्यान नहीं होता उसका विचार महापुर्षों की तरफ नहीं होता जब तक उसे महापुर्षों की शरण नहीं मिलती कि बिना महापुर्षों की किरपा के बगैर जीव को ऐसा सच्चा सरमाया जो भक्ती का हमें इस वकत परमंज्याल महराज जी की किरपा से हाजिर हजूर सत्गुरू दाता दीन द्याल जी बक्ष रहे हैं वो कितनी अमोलक दात है जो की हर समय नित्यपट्टी महापुर्ष हमें ये दात दे कर हमारे अंतर हिर्दे को किस परकार से परफूलित कर देते हैं ये भक्ती की दात ही है जो जीव को इस संसार में भी सुक और आनंद परदान करती है और परलोक में भी संग सात रहती है शिरी पंचम पाशाई महाराज गुरु अर्जुन देव जी की बाणी है कि संत जना मिल भाई हो सच्चा नाम संभाल तोशा बंदो जीयों का एथे ओथे नाल गुरु किरपाते पाईये अपनी नगर निहाल करम प्रापतिस होवे जिसनु होवे दियाल महापुरुशों की शरण में आकर ही जीव को इस चीज का विचार आता है कि संसार में वो किसलिए आया है जो नाम भक्ती की कमाई करने के लिए और नाम के धन को एकत्तर करने के लिए संसार में आया है जब संतों की शरण में आता है महापुर्शों की किरपा को प्रापत करता है तो वो नाम के धन की कमाई करता है जो की इस संसार में भी सुख और अनंद परदान करता है जीवन में सुख और शांती परदान करता है और परलोक में भी संग साथ रहता है इसी लिए महापुर्शो पाईए अपनी नजर निहाल इसलिए महापुर्श जो हमें अपनी दिव्वे द्रिष्टी से निहाल करते हैं हमारे को हर समय आशिरवाद देते हैं तो वोही एक ऐसी दात है जो जीव की सलोक में भी और परलोक में भी संग साथ रहती है ये करम कम मिलता है जब जीव महापु महापुर्शों की शरन में आता महापुर्शों के आग्या मोज में चलता है उनके वचनों के अनुसार करम करता है तब ही उसे ऐसा स्वभागे प्रापत होता है जो कि हमें इस वकत हमारे सद्गुरुदाता दीन द्याल जी की किरपा से प्रापत हो रहा है यही एक ऐसी सची दाथ है जो महापुर्षों की किरपा से प्रापत होती है तो गुर्म को महापुर्ष दिन रात हमें ये रूहानियत की दाथ दे रहे हैं हमारा भी फर्ज है कि हम महापुर्षों के नियमों की पालना करें भक्ती की दाथ से अपनी जोलियां भरें एक बार हमारे पूजनिये म नाम भक्ती की जो कमाई का अवस्वर मिला है उसमें नाम में कितना प्रिपक्त होकर इसको बैठना चाहिए जैसे पुराने जमाने में जब इंजन चलते थे तो उसमें पानी डालते थे और पानी डालकर जब उसको चलाते थे तो पानी बहुत हौल जाता था तब इंजन स्ट दाट होता था ऐसे ही जब जीव शरीर में उस साधना पर बैठता है तो इसके अंतर हिर्दे में उस प्रमात्मा की शक्ति विद्मान होती है और जितनी जितनी अनंत किर्पा को प्रापत करता है तो उतनी उतनी महापुर्शों की वो अनंत दाथ इसको प्रापत होती रहती है तो इसलिए महापुर्शों ने आज के समय में हमारे लिए दो घंटे का जो नियम साधन बनाया है वो कितना असान कर दिया है कि दो घंटे नहीं बैठ सकते तो एक एक घंटा करके करें और एक एक घंटा भी ना करें तो आदा आदा घंटे में चार बार करें तो ये कितनी महापुर्शों की किरपा है कि आज भक्ती के साधन कितने सुलब और असान कर दिये है जिससे हर गुर्मुक हर जीव उसको प्रापत कर सकता है और महापुर्शों की किरपा को प्रापत करके अपना ये लोग भी सुखी कर सकता है और परलोग भी सुहला बना सकता बुलो जैकारा बोल मेरे श्री गुरु महराजे की जैन